ना घी, ना मावा, ना मलाई। आज जो हम मेथड लेके आए हैं, अगर आप लोग इस मेथड से बनाएंगे तो एकदम Perfect बनेगी मार्केट जैसी हलवाई स्टाइल काजू कतली की मिठाई। तो फ्रेंड्स, के Recipes And Dishes में आपका स्वागत है। तो चलिए बनाते हैं काजू कतली की मिठाई। तो चलिए प्रोसेस स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कैसे बनाते हैं। यहाँ पे हमने काजू लिए हैं और एक बॉल लिया है और एक काजू हमने पहले से ही अच्छे से दो तीन पानी से धुल लिए थे और इसमें थोड़ा बहुत काला या कुछ गंदगी थी वो भी हटा दिया था, उसके बाद धुले थे और उनको हमने दो तीन घंटे फ्रीजर में रख दिया था। और हमने ये दो कटोरी काजू लिए हैं। आप कप या कटोरी जिसका भी मेजरमेंट करते हैं उसी के अकॉर्डिंग ही आपको काज, काजू लेने हैं और उसके चाशनी बनाने के लिए उसी का मेजरमेंट भी करना है। तो यहाँ पे चलिए हम काजू को दरदरा इस तरह से हम पहले पीस लेते हैं। ये देखिए, और दरदरा हो गया है। तो ठीक है, फिर अब हम इसमें एक सीक्रेट बताते हैं। तो यहाँ पे हमने एक कटोरी दूध लिया है और उस दूध को हम इसमें थोड़ा-थोड़ा ऐड कर देंगे और इसके बाद हम इसका पेस्ट बनाएंगे। पेस्ट हमें बहुत ज़्यादा महीन नहीं बनाना है, हल्का दानेदार बनाना है, दरदरा बनाना है। तो ये देखिए बिल्कुल Perfect पेस्ट बनके तैयार हुआ है। यही कंसिस्टेंसी चाहिए हमको, बहुत पतला भी नहीं, बहुत गाढ़ा भी नहीं, बहुत मोटा भी नहीं। तो इसको हम एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं और जो बचे हुए काजू थे वो भी इसी प्रोसेस से पीस लेंगे। तो इस तरह से हमें इस पेस्ट को बाउल में ट्रांसफ़र कर लेना है और इस मेथड से बनाने से काजू कतली एकदम Perfect बनती है, फेल होने का कोई चांस नहीं होता है। इसको आप इजी मेथड से आराम से घर पे बना के खा सकते हैं। तो ये वाले काजू जो बचे हुए थे वो भी हमने ऐड कर दिए हैं और इनका भी ये देखिए हमने पेस्ट तैयार कर लिया है। ये देखिए बिल्कुल Perfect. तो चलिए इसको भी हमने बॉल में ट्रांसफ़र कर लिया है। अब चलते हैं आगे के प्रोसेस की तरफ। तो यहाँ हमने जिस कटोरी से काजू लिए थे उसी कटोरी से एक कटोरी हमने चीनी ली है, उसी का आधा हमने पानी लिया है, यानी कि आधा कटोरी पानी। और इस तरह से बिल्कुल Perfect चाशनी तैयार होगी और हमारी काजू कतली भी एकदम Perfect बनके तैयार होगी।
तो इसको हमें इस तरह से चलाने के बाद हमें बहुत गाढ़ी चाशनी तैयार नहीं करनी है, हमें एक तार की चाशनी भी तैयार नहीं करनी है, हल्की चिपचिपी इस तरह से देखिए। एक तार बन रहा है लेकिन पूरा नहीं बन रहा है, बस ये एकदम Perfect चाशनी है, ऐसी ही चाशनी हमें चाहिए। और अब हम इसमें जो हमने पेस्ट बना के काजू का रखा है वो ऐड कर देते हैं। तो सभी पेस्ट को हमें इसमें ऐड कर देना है इस तरह से, और इसके बाद हमें इसको कंटिन्यू चलाते रहना है। फ्लेम को हमें लो टू मीडियम अभी है, फिर लो पे ही करना है। तो इस तरह से कंटिन्यू चलाते हुए हमें इसे डो के फॉर्म में लाना है। कोई ही ऐसा होगा जिसको काजू कतली पसंद ना हो, हर किसी को काजू कतली बहुत पसंद आती है। तो जो हमने पेस्ट बनाया था उस बॉल में थोड़ा सा पानी डाल के जो पेस्ट लगा हुआ था उसको भी इसमें ऐड कर लिया है और इस तरह से हमें कंटिन्यू चलाते रहना है। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही लाजवाब इस मेथड से एकदम Perfect kaju katli बनती है। ये देखिए कढ़ाई डो के फॉर्म में आने लगा है और कढ़ाई छोड़ने लगा है पेस्ट। ये देखिए हल्का हल्का इसका ऑयल भी रिलीज होने लगता है इस तरह से। ये देखिए इसको हमने इस तरह से डो के फॉर्म में तैयार कर लिया है। अब हम गैस के फ्लेम को ऑफ कर देते हैं और इसमें हमने तीन चार सफ़ेद इलायची जो कूट के उनका पाउडर बनाया था वो ऐड कर दिया है। और इसको अभी कुछ सेकंड के लिए इसमें थोड़ा सा नॉर्मल टेम्परेचर होने के लिए छोड़ते हैं। फिर इसको हम एक उस पर निकाल लेते हैं प्लेटफॉर्म पे। तो यहाँ पे हम ये बटर पेपर ले रहे हैं और इसी पे हम ये अपना पेस्ट निकाल लेते हैं काजू का। और इसको इसकी हेल्प से दो तीन बार इधर उधर फोल्ड करके स्मूथ कर लेना है इस तरह से। अभी बहुत गर्म है, थोड़ा सा नॉर्मल होने के बाद एकदम Perfect तैयार हो जाएगा। ये देखिए इस तरह से। अब हम इसको इस तरह से रोल बना लेते हैं। ये देखिए इस तरह से रोल कर लिया है। इसको सेंटर में ला के इसको बेल लेते हैं।
बेलन की सहायता से इस तरह से बेल लेना है और उतना ही पतला करना है जितनी मोटाई काजू कतली की रखी जाती है उतना ही हमें मोटा बेलना है। हल्के हाथ से इस तरह से बेलना है। एकदम Perfect बेल के तैयार हो गया। देखिए कितना साइन मार रहा है। तो अब हम इसमें क्या करते हैं, चांदी का वर्क लगा देते हैं इस तरह से। चांदी का वर्क लेते समय आप लोग ध्यान रखिएगा कि मार्केट में नकली चांदी के वर्क भी आ रहे हैं, वो नहीं लगाना चाहिए, वो अनहेल्दी होते हैं। और इसको 10-15 मिनट रेस्ट के बाद हम इसको कट कर लेते हैं। इस तरह से सभी को कट कर लिया है डायमंड शेप में। ये देखिए बिल्कुल Perfect काजू कतली तैयार है, एकदम हलवाई स्टाइल, मार्केट स्टाइल। तो फ्रेंड्स इस तरह से आप लोग भी घर पे बनाइए, खाइए, खिलाइए काजू कतली। और त्योहारों में तो काजू कतली मस्ट होती है, बिना काजू कतली के त्यौहार त्यौहार नहीं लगता है। और ये हर किसी की फेवरेट मिठाई होती है, कोई होगा जो इसे पसंद ना करता होगा। तो लीजिए, देखिए कितनी अच्छी काजू कतली बनी है हमारी। चलिए इसे पास से दिखा देते हैं, ये देखिए। तो फ्रेंड्स, तो आज की हमारी रेसिपी, आज का हमारा video आप लोगों को कैसा लगा कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। और इस तरह से आप भी बनाइएगा घर पे काजू कतली। ये देखिए, तो प्लीज़ फ्रेंड, अगर हमारी आज की रेसिपी, हमारा आज का video आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ हमारे video को लाइक करिए, शेयर करिए and thank you, bye bye.